Hello everyone, welcome to my channel Gupta Coaching Center. I am Nisha Gupta from GCC. Today we will discuss about the code converters. तो आज की वीडियो में मैं आपको करवाऊंगी code converter का एक टॉपिक है three bit gray to the binary converters. Before start my topic, first of all subscribe my channel and press bell icon for the latest updates. तो अब हम स्टार्ट करते हैं three bit gray to the binary converter. ये क्या करेगा, थ्री बिट ग्रे नंबर्स को थ्री बिट binary नंबर में कन्वर्ट करेगा। देखो हम देखते हैं कि कैसे इसको कन्वर्ट किया जाता है। इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करते हैं, ट्रुथ टेबल बनाते हैं। ट्रुथ टेबल में मेरे पास थ्री ग्रे इनपुट्स हैं, उससे हम बाइनरी में कन्वर्जन करेंगे। देखो ग्रे की कौन कौन सी है हमारे पास, G zero, G one, G two. इसके हम नंबर्स लेके चलते हैं zero zero zero, zero zero one, zero one one, zero one zero, one one zero, one one one. Similarly ऐसे हम इसके नंबर ले लेंगे। अब हमने ग्रे से बाइनरी में कन्वर्जन करनी है। जब हम ग्रे से बाइनरी में कन्वर्जन करेंगे तो हम इसको कैसे लिखेंगे, जैसे हमने लास्ट वीडियो में किया था, बाइनरी से ग्रे में कन्वर्जन करी थी, तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दी थी A B C D. Suppose करो हमारे पास ये बिट्स हैं, तो उसको हम कन्वर्ट कैसे करते थे, पहले वाला नंबर हम सेम रखते थे, अगले वाले नंबर में हम ऊपर वाले दोनों नंबर को प्लस करते थे। बट इसमें क्या है, जब हम इसको लिखेंगे, अगर सपोज करो हमारे पास टू थ्री बिट्स हैं, फर्स्ट बिट तो एज it is हमारी आ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इसको सेकंड बिट के साथ ऐड करते हैं, जो उसका रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट हम थर्ड बिट में ऐड करेंगे। क्लियर? सो उसके अकॉर्डिंगली देखो हमारा ग्रे से बाइनरी में कन्वर्जन हो जाएगी। देखो इसका फर्स्ट एज it is मैंने जीरो लिख दिया, जीरो के बाद जीरो को ऐड किया तो जीरो, अब इसका रिजल्ट आ गया जीरो, इसको हम डायगनली भी कर सकते हैं, जीरो प्लस जीरो, अगेन आ गया जीरो जीरो जीरो। क्लियर? उसके बाद हम मैं करके दिखाऊंगी आपको के मैपिंग। के मैपिंग में देखो मेरे पास है three bits, G two, G one, G zero. इसके हम के मैपिंग बनाते हैं। मेरे पास क्या है, थ्री ग्रे इनपुट्स हैं, तो हम क्या करेंगे, एट बॉक्सेस बनाएंगे के मैपिंग में। मैंने यहाँ पे एट बॉक्सेस बना दिए हैं। सबसे पहले जो मैं के मैपिंग करने जा रही हूँ, ये मेरी जो के मैपिंग है ये मेरी आ रही है जी बाइनरी वाले नंबर की। देखो इसमें क्या है, बी टू वाले बाइनरी नंबर की है। इसमें मैंने लिखना है zero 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 one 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 one, जहाँ पर मेरा वन वन है वो मैंने आउटपुट जो है वो बॉक्सेस में फिल कर देनी है। तो जो आउटपुट में मैंने बॉक्सेस फिल कर दी हैं, बॉक्सेस में जो आउटपुट मैंने फिल करी है, तो वो उसका देखो कॉमन नंबर क्या है, जी टू। Then हम लिख सकते हैं जो बी टू है वो जी टू के इक्वल है। क्लियर? अब करते हैं सेकंड के मैपिंग हम करने जा रहे हैं बी वन बाइनरी की।
इसमें भी सेम उसी तरह से वन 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 जहाँ पे आ गया हमने वो आउट जो बॉक्सेस है उसमें आउटपुट को फिल कर देना है। सो, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर मेरा एक पेयर बन जाएगा वन वन का और एक इधर पेयर बन जाएगा वन वन का। जब हम यहाँ पर पेयर बनाते हैं तो इसका रिजल्ट आता है G two G one complement and इधर जब पेयर बना तो इसका क्या बन गया G two complement G one. तो ये मेरा रिजल्ट क्या बन गया बी वन का G two G one complement plus G two complement G one. इसको हम क्या लिखते हैं G one XOR G two. Clear. तो अब नेक्स्ट हम के मैपिंग करने जा रहे हैं बी नॉट की। देखो बी नॉट में भी सेम वही प्रोसेस है। उसमें हम क्या करेंगे, जैसे मैंने अभी आपको ट्रुथ टेबल बताया था, ट्रुथ टेबल में बी नॉट में जहाँ जहाँ पे हमारे पास वन आया है वो हमारी आउटपुट है, उनको हम बॉक्सेस में फिल कर देंगे। ये मैंने बॉक्सेस में फिल कर दिया। तो उसी के अकॉर्डिंगली हमारा जो कॉमन नंबर आ रहा है हमने वो लेते चलना है। तो उसका रिजल्ट आ गया बी नॉट का G two G one complement G two complement G naught complement plus G two complement G one complement G naught plus G two G one G naught plus G two complement G one G naught complement. Clear. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं G two XOR G one XOR G naught. Clear. तो ये मैंने के मैपिंग आपको करके दिखा दी है तीनों की बाइनरी की, B naught B one and B two, इसको हमने कैसे कन्वर्ट किया है। देखो उसके बाद ये जो कन्वर्जन है, जब हमने लॉजिक सिस्टम किया था तो उसमें भी मैंने कन्वर्जन आपको बताई थी कि इसको हम ग्रे से बाइनरी में कन्वर्ट कैसे करते हैं। बट इस वीडियो में मैं आपको सर्किट डायग्राम के मैपिंग उसका सिंबल बताया है मैंने। अब देखो सर्किट डायग्राम में हम क्या करेंगे, मेरे पास क्या है, थ्री जो है ग्रे कोड है G two G one G naught. अब हमने क्या बनाना है, इसको कन्वर्ट करना है बाइनरी में, तो सर्किट डायग्राम हम बनाने जा रहे हैं। पहला रिजल्ट जो मेरे पास बी टू का आया था क्या था, जी टू के इक्वल, बी वन का आया था G one XOR G two. So उसी के अकॉर्डिंगली यहाँ पे मैं दो एक्सॉर गेट बना लेती हूँ। एक तो जो जी टू है वो बी टू के इक्वल आ गया, ये जो मैंने एक्सॉर गेट बनाया इसमें मेरे पास है एक जी वन और है जी टू, तो रिजल्ट क्या आ गया बी वन का G one XOR G two. Third मैंने जो सेकंड एक्सॉर गेट बनाया तो उसमें भी मेरे पास है G naught G one G two, तो ये बी नॉट रिजल्ट आ गया, ये मेरे पास आउटपुट आ गई। तो ये आ गया आपके पास three bit gray to the binary converters. अब इसका जो सिंबल है हम इसको कैसे बनाते हैं, three bit gray to binary converters में ये इसको हमने कन्वर्ट करना है, इसको बोला जाता है code converter. G two G one G naught से हम कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में B two B one B naught. Clear. तो ये मेरी आज की वीडियो का टॉपिक था three bit gray to the binary converter. अब नेक्स्ट वीडियो में मैं अपने जो नेक्स्ट टॉपिक है इसका कन्वर्जन का वो।